अभी नीचे जाते ही रिसेप्शन वाली दीदी बोलेगी welcome sir, है ना, ऐसे बोलती है ना। बट भाई चार हज़ार का एक लीटर, ओ भाई साहब कंबोडिया में तो नेक्स्ट लेवल है डीजल के रेट। चलो भाई कंबोडिया साइड का इमिग्रेशन और कस्टम दोनों क्लियर हो गया, कोई चेकिंग नहीं हुई, सीधा बस पासपोर्ट में स्टैंप मार दिया और अब हम जो है ये गाड़ी लेके अपना निकल जाएंगे यहाँ से, ये फाटक खुल जाएगा। भाई मेरी सही में सनक गई, मैं तो मतलब बहस वहस करने लग गया था कि ऐसे कैसे हो गया भाई। अब मेरे को फिर कुछ और समझ नहीं आया उस टाइम पे। मैं पहले सोचा मैंने कि इंडियन एम्बेसी में फ़ोन करूँ, एक बार बात करूँ बैंकॉक में। तो इन शॉर्ट भाई जो थाईलैंड के कस्टम ऑफिसर्स थे उन्होंने हमारी गाड़ी जब्त कर ली। भाई ये है वेयर हाउस इनका कस्टम वालों का, यहाँ पे जब्त करके रख लिया गाड़ी अपनी थाईलैंड में ही। लगेज निकाला जा रहा है भाई सारा का सारा, गाड़ी में से खाली करके देनी है पूरी। चलो जी चलो, सारा सामान वगैरह पैक कर लिया, देख भी लिया अच्छे से, कहीं पे कुछ पड़ा तो नहीं। ये रहा एक सूटकेस अपना मेन, बाकी सूटकेस नीचे गाड़ी में पहुंच चुके हैं क्योंकि आज है हमारा लास्ट दिन कंबोडिया में और इससे हम जा रहे हैं थाईलैंड। थाईलैंड वैसे हमें जाना तो नहीं था बट रास्ता ही वही है भाई, मतलब थाईलैंड के अलावा आप और कहीं रास्ता है ही नहीं कि कंबोडिया से सीधा मलेशिया जा सको। तो रूट यही है कि Cambodia to Thailand, Thailand to Malaysia, then to Indonesia, Singapore. तो हमें भी यही रूट फॉलो करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़, हमारा सिंगापुर वीज़ा इंडिया में लगा नहीं था, आपको मैंने बताया था, तो थाईलैंड से लग जाएगा, वीएफएस है थाईलैंड में, बैंकॉक में। तो मैंने कहा फिर ठीक है, जब थाईलैंड से ही रास्ता निकल रहा है तो सबसे बढ़िया है सिंगापुर का वीज़ा भी हम दोनों का बैंकॉक से ही लग जाएगा। और साथ ही साथ चौदह और पंद्रह तारीख को ना वहाँ पे एक फेस्टिवल है, नाम कुछ अजीब सा था, मेरे को पता नहीं, बट इंडिया की होली होती है ना, वैसे ही था फेस्टिवल। तो मैंने कहा फिर साथ ही साथ फेस्टिवल भी मना लेंगे, क्योंकि पासपोर्ट देने के बाद तीन दिन बाद वीज़ा मिलता है। तो आज है दस तारीख, हम ग्यारह को कल पासपोर्ट देंगे, तो ग्यारह बारह तेरह चौदह तीन दिन तो वैसे भी लगने ही है। तो चौदह को मैंने कहा फेस्टिवल मना के फिर आगे मलेशिया की तरफ निकलेंगे, एक तीर से दो दो निशाने हो जाएंगे। तो अभी यहाँ से जो कंबोडिया वाला मतलब बॉर्डर वाला रास्ता है वो सेम है, आपको मैं दिखा चुका हूँ, इसलिए ज़्यादा व्लॉगिंग करूंगा नहीं। बट फिर जो बॉर्डर से लेके बैंकॉक तक का है ना वो हमने नहीं किया, क्योंकि पिछली बार हम आए थे पताया से बॉर्डर तक, लेकिन इस बार जा रहे हैं बॉर्डर से बैंकॉक तक, तो वो नया हाईवे होगा, वो दिखाऊंगा अच्छे से। ड्रोन उठा लो भाई साहब, ड्रोन रह गया, डाल लो। अभी नीचे जाते ही रिसेप्शन वाली दीदी बोलेगी welcome sir, है ना, ऐसे बोलती है ना भाई। इनका मस्त ट्रेन करा हुआ है, मतलब जितनी बार आप जाओगे आओगे ना हर बार बोलेंगे literally good morning, good afternoon, good night, welcome sir, good evening.
Good evening.
हाँ अभी देखना सोहन को बोलेगी welcome sir.
मेरे को क्या, आप हम दोनों को बोलेंगे ना,
चलो देखते हैं।
मेरे लिए खास थोड़ी है
<laughs> तीन दिन से तो ऐसे बोल ही रहे हैं। लो दूसरी है आज तो।
आज वो नहीं है।
Good afternoon. तो हमने ऑनलाइन जितना बुक किया था ना, एक नाइट का और एक्सटेंड किया था, तो उसी की पेमेंट कर रहे हैं। ये भाई साहब यहाँ पे मैनेजर है। What's your name?
Roger.
रायत।
Yes.
Okay, तो इन्होंने हमारा चैनल देखा, कह रहे you have lot of subscribers. मैंने कहा बिल्कुल वीडियो बना देंगे।
Yes.
Thank you so much, good hotel.
You're welcome. Yes, thank you.
<laughs> Thank you. अभी अभी हुआ है, मतलब लास्ट ईयर नवंबर दिसंबर में स्टार्ट किया, तो रूम्स वगैरह पूरा ये जो आप लॉबी वगैरह भी देखोगे ना बिल्कुल न्यू सी है, मतलब ऐसे पुरानी वाली फील नहीं आएगी। बाकी स्टाफ भी काफ़ी अच्छा है। Thank you so much.
You're welcome.
इन्हीं के भाई मसाज भी है, बट अलग से रूम नहीं है, मतलब आपके रूम में ही भेजेंगे मसाज के लिए। और ये सारे स्कूटर वगैरह भी है, ई बाईसाइकिल टूर भी है, कैब सर्विस भी है, मतलब सब कुछ मिल जाएगा यहीं पे आपको। अराउंड थर्टी सेवन डॉलर पर नाइट पे करा हमने। मोटा मोटा इंडियन करेंसी में कितने तीन हज़ार रुपये के आसपास बनते हैं पर नाइट, तो ठीक है उस हिसाब से। ओके हो गया, thank you, bye bye bye. चलो जी चलो, या श्योर फोटो लेंगे जी, Thank you.
Sorry, can you take one photo? Yes, thank you.
तो अभी भाई खाना वाना खा के निकले, क्योंकि बॉर्डर पे तो कुछ भी मिलता नहीं है, वहाँ पे तो बस वही एक के एफ सी था, तो इसलिए हम तो जा नहीं सकते। अरे भाई ये है भाई अपनी इंडिया की बिग डैडी, और उसी के जस्ट साथ में देखो भाई ब्रेबस किट के साथ जी वैगन, क्या क्रेजी लग रही है भाई, मतलब आंखों से देखने में लग रहा है सही तगड़ा। और यहाँ से मतलब आपको कैमरा में समझ आएगा नहीं इतना, बट भाई टायर्स वायर्स ओए होए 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 क्रेजी लेवल। चलो बैग रखते हैं। पूरे भाई जेट ब्लैक शीशे करवा रखे हैं, देख रहे हो दिख भी नहीं रहा अंदर से कुछ। हमारी तो नॉर्मल है भाई। गाड़ी स्टार्ट करते हैं, उबल रही है क्योंकि गाड़ी अंदर बहुत गर्मी है भाई यहाँ। दो चाबी तो दो बिना उसके स्टार्ट होएगी। अभी तो अच्छा हुआ मैं सनरूफ बंद कर गया था रात को, अगर ये खुली रह जाती है ना भाई तो तो आग मच रही होती है गाड़ी में जब भी सुबह हो तो। तो जो भाई हमारा प्लान था ना उससे थोड़ा जल्दी निकल रहे हैं आज हम, क्योंकि आज यहाँ से बॉर्डर तक तीन घंटे का रास्ता है, फिर बॉर्डर क्रॉसिंग में हमें नहीं पता कितनी देर लगेगी, जल्दी हो गया तो आधे घंटे में भी हो सकता है, क्योंकि थाईलैंड का वीज़ा चाहिए नहीं, फ्री है अपने लिए, और नहीं हुआ जल्दी तो तीन चार घंटे भी लग सकते हैं। फिर बॉर्डर से लेके बैंकॉक तक भी भाई मोटा मोटा चार घंटे के आसपास है, तो मतलब सात घंटे की तो ट्रैवलिंग ही है, ऊपर से बॉर्डर क्रॉसिंग भी है, तो बहुत लंबा सफ़र होने वाला है, थकान भी हो जाएगी आज बहुत। देखते हैं अगर पूरी हिम्मत रही तो ठीक है, वरना फिर बॉर्डर क्रॉसिंग करके आज रात बॉर्डर पे ही रुक जाएंगे और कल सुबह सुबह फिर बैंकॉक चले जाएंगे। कोई जल्दी नहीं है अपने को, क्योंकि इतनी ना खाम खा क्यों बॉडी को कष्ट देना इतना। ऊपर से गाड़ी भी बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है भाई, ये करवानी है जल्दी। चलो भाई चलो, फाइनली पहुंच गए हैं वही सेम अपना पब स्ट्रीट वाली रोड, जहाँ पे ये पब स्ट्रीट है देखो सामने, और जस्ट यहीं पे है भाई यहाँ का पुलिस स्टेशन। तो पार्किंग है यहाँ पे, रेड कलर के बॉक्स दिख रहे हैं ना आपको, तो पुलिस स्टेशन के जस्ट बाहर ही हमने गाड़ी लगा दी है। अब वैसे तो गाड़ी में सामान ना होना तो मैं रोड पे खड़ी कर देता हूँ, क्योंकि सामान अंदर दिखता नहीं है ना, तो कोई चोरी क्या ही करेगा। पर जब पूरा सामान लोड हो, सारे बैग लोड हो, लैपटॉप वैपटॉप सब कुछ है, तो भाई लोगों की नज़र में आता है कि मतलब चोरी करने के लिए, तो इसलिए मैं रोड पर खड़ी करना प्रेफर नहीं करता ऐसे टाइम पर। बट यहाँ पर क्योंकि पुलिस स्टेशन है तो अपन को कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो चलो भाई चलो फटाफट खाइए। यही यहाँ का मेन अपना चौक का पुलिस स्टेशन है, ट्रैफिक पुलिस भी और टूरिस्ट को भी अगर कोई दिक्कत विक्कत होती है तो यहीं पे आ सकते हैं पुलिस वालों के पास में। बाकी ये एरिया मैंने रात को आपको पूरा दिखाई दिया था, वो सामने करी किंग रेस्टोरेंट है, वहाँ पे जा रहे हैं खाना खाने। तो आज भाई पहले ना मोमोज मंगवाए हैं मैंने वेज वाले, क्योंकि बड़े दिन हो गए थे खाए हुए। थोड़ा सा मैदा जो है इसका हार्ड लग रहा है, वैसे ओवरऑल स्टफिंग वगैरह अच्छी है भाई अंदर से। और लो भाई मेन कोर्स भी आ गया। तो हर दिन हम पनीर पनीर खा रहे थे, मैंने कहा इस बार थोड़ा अलग किया जाए, तो मैंने कोफ्ते मंगवाए और सोहन ने मंगवाई है यहाँ पे कड़ी पकौड़ा। तो आ जाएगा स्वाद नेक्स्ट लेवल। चलो जी चलो, पेट पूजा डन। अब तो मतलब इतना खा लिया है कि आज रात नौ दस बजे तक भी अगर कुछ ना मिले तो अपना काम चल जाएगा, दिक्कत नहीं होगी एज सच। और आज तो मौसम भी इतना कुछ खास गंदा नहीं है, मतलब इतने दिन से बहुत धूप थी, धूप तो आज भी है बट इतनी तगड़ी नहीं है कि सहा ना जाए। बाकी मेन तो हिम्मत चाहिए होती है बॉर्डर क्रॉसिंग करते वक्त, वहाँ पे बड़ी बकाइया होती है, होपफुली इस बार ना हो। बाकी ये खड़ी है भाई गाड़ी अपनी सेफ एंड सिक्योर। आंटी जी हट जाओ हट जाओ, चलो चलो। देख रहे हो भाई क्या लगती है रोड पे खड़ी हुई, मस्त एकदम। चलो खींचते हैं वो गाड़ी को बिना देरी करे फटाफट। हमें जाना है भाई ये क्रोंग पोई पेट वाले शहर में, यहाँ से लगभग 151 किलोमीटर है और दो घंटे छियालीस मिनट दिखा रहा है। इसी रास्ते से हम आए थे तो हाँ तीन घंटे ही लगे थे हमें, और रास्ते सिंगल हाईवे है तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, बट ठीक है दिन दिन में तो चला ही लेंगे, ऐसा जितनी बड़ी दिक्कत होगी नहीं हमें। भाई सिर्फ सत्रह किलोमीटर रह गया है। दो चीज़ें हैं, एक तो फ्लैग वेव करना है, दूसरा मेरे को तो याद ही नहीं रहा भाई ये कम्बोडिया में तो हमने फ्यूल भरवा के दिखाया ही नहीं आपको कि रेट वेट क्या है। तो चलो फ्यूल भी भरवाते हैं, हालांकि आधे से ज़्यादा टैंक भरा हुआ है, बट वीडियो के लिए एक बार तो बनता है ना रेट देखे तो सही, पेट्रोल डीजल कितने लाखों में मिल रहा है यहाँ पे। तो जो भी पेट्रोल पंप आएगा वहीं रोक लेंगे और उसके बाद फ्लैग वेव करके सीधा बॉर्डर की तरफ। रोड तो वही है भाई सेम जो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, सिंगल रोड है, इसी पे ट्रैफिक चल रहा है दोनों तरफ का। तो वैसे तो डिस्टेंस डेढ़ सौ किलोमीटर ही था, बट कवर तीन घंटे साढ़े तीन घंटे में इसलिए ही होता है क्योंकि रोड ऐसी है ना। अगर यही proper four lane six lane highway बने हो तो भाई डेढ़ सौ किलोमीटर एक सवा घंटे में पूरा हो जाए मज़े से। लो जी लो फाइनली मिल ही गया। मुझे तो लग रहा था कि भाई बॉर्डर आ जाएगा लेकिन मिलेगा नहीं। एलपीजी है, ये भी एलपीजी है, डीजल कहाँ ये है डीजल शायद, यस यहीं पे है डीजल भाई, डीजल फुल। तो भाई इंग्लिश में लिखा हुआ है डीजल, ये देखो, और एक ही डीजल है, एक रेगुलर एक सुपर। ये पेट्रोल है वो येलो लेग रेगुलर, और सुपर वाला महंगा होगा। तो पाइप देखना कितना बड़ा है, <laughs> पूरा बड़ा सा वो कर दिया। रेट है जी, अरे डॉलर में लिखा, this is dollar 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 okay dollar में ही लिखा हुआ है भाई रेट भी। पहली बात बढ़िया है, one point zero three dollar India के हिसाब से नब्बे रुपए डीजल, डीजल यस फुल नब्बे रुपए के आसपास हो गया। कितने पंद्रह बीस लीटर आएगा मैक्स टू मैक्स। और भाई स्ट्रेंज बात है, इन्होंने डीजल में लिखा हुआ है, अपनी करेंसी में लिखा ही नहीं हुआ कहीं भी रेट। पीछे की तरफ देखूं क्या पता लिखा हो, हाँ यहाँ लिखा हुआ है, ये डीजल है ना, तो three thousand eight hundred fifty one अपना रियाल पर लीटर। तो ये सस्ता पड़ा क्योंकि ये ना एक डॉलर को चार हज़ार रियाल में कन्वर्ट करते हैं, तो वहाँ डॉलर का रेट है तो हम इसको रियाल ही देंगे, मतलब कम से कम रियाल जितने होगा ना बढ़िया होगा। अरे रियाल ही देना, निकाल लो सारे रियाल जितने हैं, पहले खाली कर दो फिर डॉलर देंगे, क्योंकि अब तो रियाल की जरूरत है नहीं, अब थाईलैंड में एंटर करने वाले तो क्या फायदा होगा। बट भाई चार हज़ार का एक लीटर, ओ भाई साहब कंबोडिया में तो नेक्स्ट लेवल है डीजल के रेट। पेट्रोल है four thousand six hundred forty पर लीटर, और ये सुपर वाला है भाई एक हज़ार छः सौ पर है। ये तो सस्ता है, ये तो कुछ गलत है, ये सही है। लेकिन नब्बे रुपए के आसपास भी देखा जाए तो इंडिया के कुछ स्टेट से सस्ता है, कुछ स्टेट से महंगा है। नहीं मेरे ख्याल नब-, हाँ ठीक है, सही बात है। बाकी बॉर्डर बस बारह तेरह किलोमीटर रह गया है, जल्दी ही पहुंच जाएंगे भाई। और मैं सोच रहा हूँ यहीं पे ही फ्लैग वेव कर लेते हैं साइड में लगा के ना उधर ही, क्योंकि अब बार बार कहाँ रोकेंगे, जगह मिले ना मिले, यहाँ पे कम से कम है तो यहीं। अरे हाँ वहाँ लगाते हैं, चलो ये एल पी जी का बोर्ड लग रहा है ना, यहीं पे करेंगे। तो ज़्यादा पैसे बचे नहीं है वैसे यार यहाँ की करेंसी के, ये देखो थोड़े बहुत ही नोट है, वो भी छोटे नोट है, बड़े बड़े नोट नहीं है ज़्यादा। तो ठीक है दे दो, दे के नक्की करो, बाकी फिर डॉलर दे देना, चल जाएगा काम। Let's go. तो भाई लोग फाइनली अपनी India to Australia road trip की कंट्री नंबर फाइव कंबोडिया में भी अपना इंडियन फ्लैग लहरा दिया है। चलो भाई अच्छी अच्छी रील्स भी ले ली है, वेव भी कर दिया फ्लैग और फोटो वगैरह भी हो गई है। अब फटाफट बॉर्डर के लिए खींचते हैं, पंद्रह बीस मिनट का ही खेल बचा है। वहाँ कितनी देर लगेगी उसका आइडिया नहीं है जी हमें। डीजल के पैसे दे दूँ के भी भाई अभी इतनी सी पड़ी है हमारे पास इंडिया की, और इंडिया कह रहा हूँ यहाँ कंबोडिया की, तो इसका भी यूज़ कर लेंगे। Let's go भाई, पोईपेट में एंटर कर चुके हैं। पोईपेट शहर का नाम है जहाँ पे कंबोडिया और थाईलैंड का बॉर्डर है। कितना है अब ये देख लो, 2.7 किलोमीटर है एग्जैक्ट बॉर्डर यहाँ से। अरे ट्रैफिक सा लगा हुआ है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है, वरना तो तैड़म पैर खींच ही देते भाई। तो जी वो आ गया सामने बॉर्डर, आपको बिल्डिंग दिख रही होगी वो देखो। तो चलते हैं भाई वहाँ पे फटाफट से। और शूट तो मैं करूँगा नहीं भाई, प्रोसीजर आपको एक बार बता ही दिया तो बार बार सेम चीज़ें रिपीट करके कोई फ़ायदा नहीं। ये देखो भाई ट्रेन की पटरी भी है, तो थाईलैंड से कंबोडिया ना ट्रेन भी आती है, ये दिख रही है आपको, यहाँ से फाटक खोल देते हैं ये, हम ना रखते हैं, ज़्यादा शूट करेंगे तो फिर थोड़ी दिक्कत भी हो सकती है, इसलिए फटाफट प्रोसीजर नहीं उड़ा के, मतलब कंबोडिया साइड तो कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि हम एग्जिट कर रहे हैं। प्रोसीजर थोड़ा लंबा चलेगा भी तो वो थाईलैंड साइड में ही चलेगा, और उसका मैं आपको बता ही चुका हूँ जब हमने लाओस से थाईलैंड एंटर किया था क्या क्या प्रोसीजर होता है। तो वही सेम चीज़ रिपीट करके खामखा वीडियो की लेंथ भी बढ़ेगी, आप भी बोर होगे, तो बेटर है हम अपना काम वाम सारा निपटा के फिर आपसे मिलते हैं दूसरी साइड पे। और अगर कुछ हुआ गलत सलत तो वो बताएंगे आपको, वरना मुझे नहीं लग रहा ज़रूरत पड़ेगी।
चलो भाई कंबोडिया साइड का इमिग्रेशन और कस्टम दोनों क्लियर हो गया, कोई चेकिंग नहीं हुई, सीधा बस पासपोर्ट में स्टैंप मार दिया और अब हम जो है ये गाड़ी लेके अपना निकल जाएंगे यहाँ से, ये फाटक खुल जाएगा। हार्डली पाँच मिनट लगे बस, ऊपर भी खाली पड़ा हुआ था, जल्दी जल्दी निपट गया।
सही में भाई बहुत ज़्यादा स्मूथ एक्सपी मतलब प्रोसीजर था, पता भी नहीं चला, पाँच छः मिनट में निपटा दिया इन्होंने जल्दी जल्दी, ना कुछ पूछताछ करी ना कुछ, अपना जल्दी जल्दी निकल गए। अब चलते हैं थाईलैंड। एक तो होटल की बुकिंग नहीं कर रखी, मेरे को लग रहा है कहीं वो ना मांग ले सबसे पहले तो भाई, तो वो सरदर्दी लग रही है। दूसरा हमारे पास इंटरनेट भी नहीं होगा अब थाईलैंड का, तो बुकिंग कहाँ खत्म हो गया होगा अब तक, सिम खत्म नहीं होगी होगी अब तक। देखते हैं वहाँ वाईफाई वाईफाई तो होगा ही भाई। और अरे अब सच उल्टा हो गया ना, हाँ हाँ अब हमें लेफ्ट साइड में रहना है, यही कंफ्यूजन थी जब जब गए थे हम।
तो जैसे कि भाई आपने देखा हम कंबोडिया एग्जिट करके सक्सेसफुली, मतलब बहुत जल्दी एग्जिट कर गए थे और थाईलैंड की तरफ एंटर कर रहे थे। अब थाईलैंड में देखो यार, हमने पहले भी बॉर्डर क्रॉस किया हुआ है लाओस से, जब हम थाईलैंड आए थे तो हमें पता था क्या प्रोसीजर है, क्या करना है, कैसे करना है। तो मैंने कहा जब कंबोडिया एग्जिट ईजिली हो गए तो थाईलैंड एंट्री में तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। अच्छा एक चीज़ और भाई मैं पहले ही क्लियर कर दूँ कि हम जब भी इंडिया से निकलते हैं ना तो भाई पूरी ट्रिप की ना अच्छे से रिसर्च करके निकलते हैं एक एक कंट्री के बारे में, क्योंकि ट्रिप तो करना बहुत ईजी है लेकिन डॉक्यूमेंटेशन, रिसर्च करना, हर कंट्री में एंट्री प्रोसीजर क्या है, गाड़ी को लेके, हमारे को लेके, वो सब रिसर्च करना ही सबसे बड़ी महाभारत होती है। क्योंकि देखो हम इंडिया में पहले यूट्यूबर है ऐसे जिन्होंने प्रॉपर गाइड बनाना शुरू किया यूट्यूब पे। इससे पहले किसी भी यूट्यूबर ने भले ही करा हो ये सब कुछ, लेकिन कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं देता था कि आपको क्या डॉक्यूमेंट्स, कार्नेट क्या है, इस कंट्री के रिस्ट्रिक्शन क्या है, यहाँ पे क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, ये सब हमने ही बताया। मतलब हम गए तो हमसे भी पहले बहुत लोग थे delhi to london या फिर चाइना वाले रूट से, बट किसी ने ढंग से नहीं बताया हुआ था कहाँ से एजेंट मिलेगा, क्या एजेंट मिलेगा। तो वो सब ना मैं रिसर्च करता हूँ भाई गूगल पे टाइप कर करके कि दूसरे कंट्रीज के लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहा, उन्होंने गए तो उन्होंने ब्लॉग लिखे होते हैं, तो वो सब पढ़ पढ़ के मतलब पूरी रिसर्च करते हैं भाई हम लिटरली एक एक कंट्री की, कि वहाँ पे हमें दिक्कत ना आए बॉर्डर में। इसलिए मैं प्रेफर भी यही करता हूँ कि सारे कंट्रीज के जो वीजाज है ना वो मैं इंडिया से ही लेकर जाऊँ, ना कि के बॉर्डर पे लूँ। जबकि बॉर्डर पे वीजा ऑन अराइवल है काफी देशों का, स्टिल मैं इंडिया से लेकर चलता हूँ कि वहां पे परेशानी ना आए। अब जैसे चाइना है भाई, काफी लोगों को नहीं पता कि अगर आपको नेपाल से तिब्बत एंटर करना है तो एक आपको फुल टाइम गाइड चाहिए होगा अपने साथ, उसके बिना आप एंटर कर ही नहीं सकते। तो ये चीज भी यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं थी ढंग से कि कहाँ से गाइड मिलेगा, कहाँ से बुकिंग होगी, ये सब मैंने गूगल से निकाला भाई और सारी बुकिंग पहले ही करी। तो उसी तरह से मैंने आगे के देश भी सारे कर रखे थे और थाईलैंड का भी मैंने भाई प्रॉपर रिसर्च कर रखा था कि थाईलैंड एक तो वीजा फ्री हो गया इंडियंस के लिए, मतलब आपको कोई वीजा चाहिए ही नहीं। हालांकि मेरे पास फिर भी वीजा था, मल्टीपल एंट्री स्टिकर वीजा अपने पासपोर्ट पे। और गाड़ी से रिलेटेड ना भाई पूरे इंटरनेट पे कहीं पे भी कुछ नहीं लिखा था कि आपको कोई गाइड चाहिए होता है, आपको कोई एस्कॉर्ट कार चाहिए होती है, आपको कोई डॉक्यूमेंट बनवाना होता है। सिंपल था गूगल पे कि आप अपनी गाड़ी लेकर जाओ, चाहे लाओस से जा रहे हो चाहे कंबोडिया से जा रहे हो, अपना सीधा बॉर्डर पे जाओ, वहां पे इंश्योरेंस लो गाड़ी का, वो कस्टम वाले आपको एक महीने का पेपर बना के दे देंगे और आप एंट्री कर लोगे। और जो जो मैंने रीड करा था, जो जो मैंने रिसर्च करी थी, वही बिल्कुल भाई सच हुआ जब हम लाओस से थाईलैंड एंटर कर रहे थे। आपने वो वीडियो देखी होगी, नहीं देखी तो प्लीज देख लेना एक बार। सारा प्रोसेस बहुत स्मूथली हो गया था, मतलब दो तीन घंटे लगे थे थोड़ा सा, बट आराम से हो गया था, कोई हमसे रिश्वत नहीं ली गई, कोई दिक्कत नहीं आई थी, स्मूथली सब कुछ था, अच्छे ऑफिसर्स थे वहाँ पे। तो मैंने कहा जब लाओस से थाईलैंड एंटर हो गए तो भैया अब कंबोडिया से भी थाईलैंड सेम ही प्रोसीजर होगा, पूरी कंट्री एक ही है थाईलैंड, तो चाहे वहाँ से एंटर करो चाहे यहाँ से एंटर करो, सब कुछ सेम ही होना चाहिए। बट हुआ भाई बिल्कुल उसका ऑपोजिट। सबसे पहले हम भैया एंटर करें वहाँ पर, किसी भी बॉर्डर में ना दो प्रोसीजर होते हैं मेनली। आपको एक तो इमिग्रेशन क्लियर करना पड़ता है जो कि, कि हमारा यानी कि ह्यूमन बींग्स का होता है कि आप एंटर कर रहे हो, अपना पासपोर्ट दिखाओ, वीज़ा दिखाओ और वो आपको स्टैंप मार देंगे। दूसरी चीज़ होती है कस्टम डिक्लेरेशन, मतलब अगर आप अपनी गाड़ी या व्हीकल से ट्रैवल कर रहे हो ना तो आपको कस्टम्स भी क्लियर करवाने पड़ते हैं कि आप अपनी गाड़ी ना उस देश में जाके बेचोगे नहीं, खुद यूज करोगे और इतने पीरियड के बाद निकल जाओगे। जो थाईलैंड के केस में कि वो एक महीने की वैलिडिटी देते हैं कि एक महीना आप अपना गाड़ी चलाओ, उसके बाद आपको एग्जिट करना है, या फिर आप वापस से एक्सटेंड करवा सकते हो कंट्री के अंदर रहते, जो हमने पहले करवाया भी था, आपने सारा देखा होगा पुरानी वीडियो में। तो मैंने कहा स्मूथ है भैया, चलो चलते हैं। इमिग्रेशन में गए भाई, इमिग्रेशन में जाते ही सबसे पहले उन्होंने गाड़ी देखते ही कहा कि आपके पास इंश्योरेंस है? तो मैंने कहा नहीं इंश्योरेंस नहीं है, क्योंकि जो इंश्योरेंस एजेंसीज थी ना लाओस से जब हम थाईलैंड एंटर करे थे तो उन्होंने मना कर दिया था कि हम इंडियन कार को इंश्योरेंस नहीं देते हैं, तो हमारे पास इंश्योरेंस नहीं था। तो उन्होंने कहा जब आप थाईलैंड से गए थे कंबोडिया तब आपके पास इंश्योरेंस नहीं था। तो मैंने उनको बता दिया कि ऐसे ऐसे हमने तो अप्लाई करने की कोशिश करी थी बट हमें इंश्योरेंस नहीं मिला था, बट अगर आपके पास इंश्योरेंस है तो आप दे दो, हम ले लेते हैं। तो उन्होंने बात बात करी, हमें बिठा के रखा काफ़ी देर, और उसके बाद इंश्योरेंस के लिए वो आए कि हाँ थ्री हंड्रेड थाई बात यानी कि इंडिया के लगभग साढ़े सात सौ रुपये में इंश्योरेंस मिल जाएगा तीन महीने का। मैंने कहा तीन महीने का नहीं चाहिए मुझे, तो दस दिन का चाहिए, मैं तो निकल जाऊंगा। तो उन्होंने कहा मिनिमम तीन महीने का ही है। मैंने कहा चलो ठीक है भाई दे दो, कोई बात नहीं, अब है रूल है तो ले लेते हैं। हमने इंश्योरेंस कटवाया, एक घंटा वेस्ट हुआ, फोटोकॉपी वगैरह मंगवाई, सोहन को भेजा मैंने वापस कंबोडिया साइड में, वहाँ पे वो प्रिंट आउट निकलवा के लाया, फोटोकॉपी वगैरह सब कुछ हुआ। एक डेढ़ घंटा वहाँ पे बर्बाद हुआ, इंश्योरेंस बन गया। फिर उन्होंने बीस या पच्चीस थाई बात की एक पर्ची काटी भाई, वो पता नहीं क्या बोलते हैं कि ओवरस्टे, जबकि हम तो थाईलैंड में एंटर कर रहे हैं कंबोडिया से, तो ओवरस्टे कहाँ कर लिया। पर वो पर्ची दे रहे थे तो अब मैं क्या बहस करूँ, उनको ढंग से समझ भी नहीं आ रहा था, मैंने दे दिए पच्चीस थाई बात, साठ सत्तर रुपये होते हैं ना, कोई बात नहीं। ये सब हुआ। उसके बाद भाई सोहन चला गया अपना ऊपर बिल्डिंग में जहाँ पे इसका इमिग्रेशन होना था, और हम हम चल मैं चला गया नीचे की तरफ से, तो मेरा वहाँ फोटो हुआ, पासपोर्ट पे स्टैंप हुआ। इस सब प्रोसेस में एक से डेढ़ घंटा लगा, लेकिन हमने इमिग्रेशन क्लियर कर ली। और सोहन के तो दस मिनट ही लगे थे ऊपर, लिटरली जल्दी से हो गया। सोहन से भी ज़्यादा कुछ नहीं पूछा कि होटल बुकिंग वगैरह दिखाओ, बस यही था और आराम से स्टैम्प मार दिया। ठीक है जी, अब हम इमिग्रेशन क्रॉस करने के बाद गए कस्टम डिपार्टमेंट पे। मैंने कहा इमिग्रेशन हो गया तो कस्टम में तो दिक्कत ही नहीं है, स्मूथ प्रोसीजर है अपना, सीधा भैया वो डॉक्यूमेंट बनवाना है, एक महीने का इंश्योरेंस मैंने ले ही लिया ऑलरेडी, तो ये आराम से एंट्री दे देंगे। तो सब कुछ हो भी रहा था स्मूथली। जब मैं काउंटर पे गया ना अपना कस्टम के, उनको मैंने अपने कार्नेट वार्नेट सब कुछ दिखाया स्टैंप वगैरह लगाने के लिए, तो वहाँ पे वो लेडी ऑफिसर बैठी हुई थी, वो उठ के गई भाई और अपने सीनियर दो तीन ऑफिसर्स को बुला के लाई। फिर उन्होंने गाड़ी चेक करी, मेरे से बात करी। तो पता है क्या बोलते हैं मेरे को कि, कि अगर आपको बाय रोड एंटर करना है ना थाईलैंड में अपनी इंडियन गाड़ी को लेके, तो आपको एक ना परमिट बनवाना पड़ेगा, जिसे वो लाइसेंस बोल रहे थे कि फॉरेन व्हीकल परमिट करके एक चीज़ है थाईलैंड में, जो मैंने गूगल पे कहीं नहीं पढ़ा था भाई, मुझे पता भी नहीं था कि। और लाओस से जब हम थाईलैंड एंटर करे तो उस टाइम पे भी कोई डॉक्यूमेंट नहीं बना था, स्मूथली एंटर कर लिए थे। तो मेरा भाई दिमाग सनक गया वहाँ पे, मैं थोड़ा सा वो हो गया, मैंने कौन सा परमिट भाई, किस चीज़ का परमिट, पहले भी तो मैंने एंट्री करी है, देखो कार्नेट पे स्टैंप, मैं एक डेढ़ महीना घूम के भी गया हूँ थाईलैंड अपनी गाड़ी चला के, कोई परमिट नहीं चाहिए था। बट वो कहते नहीं जी हमारे यहाँ तो रूल है। मैंने कहा दिखाओ जी ऑफिशियल नोटिस, उन्होंने एक्चुअल में दिखा दिया भाई, वहाँ पे बड़ा बड़ा लिखा हुआ था इतना। तो मैं आपको ये फोटोज डाल दूंगा इसके ऊपर। तो इसमें साफ लिखा हुआ है कि जो भी व्हीकल कंबोडिया, लाओस या मलेशिया की नहीं है, इसके अलावा जितनी भी कंट्रीज की गाड़ियां रजिस्टर्ड है वो सबको ना पहले ही व्हीकल एंट्री परमिट लेना पड़ेगा, और वो पाँच से छः दिन पहले अप्लाई करना पड़ता है एंट्री के, ताकि आपका आ सके। और ये अप्लाई भी ना डायरेक्टली आप वेबसाइट पे नहीं कर सकते, आपको एक थाईलैंड की रजिस्टर्ड टूर एजेंसी को हायर करना पड़ेगा, वो टूर एजेंसी आपके बिहाफ पे ये परमिट अप्लाई करेगी, then आपको जाके मिलेगा। अब भाई रात के उस वक्त साढ़े छः सात बज रहे थे, मैंने कहा अब मैं कहाँ से अप्लाई करूँ। ऊपर से उन्होंने एक और बम फोड़ दिया हमारे ऊपर, कहते भाई कि अभी तो चल रही है सोंगक्रन जो भी फेस्टिवल था उसकी छुट्टियां, तो अब आपका अप्लाई होगा सोलह तारीख के बाद जब छुट्टियां खत्म हो जाएगी, मतलब सत्रह तारीख को अप्लाई होगा और पाँच से छः दिन लगेंगे आने में परमिट, यानी इक्कीस या बाईस तारीख को आपको परमिट मिलेगा। ये मेरे को कस्टम ऑफिसर बता रहे थे। भाई मेरी सही में सनक गई, मैं तो मतलब बहस वहस करने लग गया था कि ऐसे कैसे हो गया, उन्होंने क्यों एंट्री दे दी, वो भी तो थाईलैंड के ही कस्टम ऑफिसर्स थे जब लाओस साइड से आए थे, उनको नहीं रूल पता था। कह रहे नहीं हमें नहीं पता उन्होंने कैसे एंट्री दे दी, बट हम नहीं दे सकते। तो मैंने कहा मैं क्या करूँ, कह रहे आप कंबोडिया वापस जाओ, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। मैंने कहा कंबोडिया तो मैं जा ही नहीं सकता वापस, मैं इतना दूर सियाम रीप कहाँ जाऊँगा वापस, और फिर वहाँ पे कहाँ एजेंसी ढूंढूंगा मैं थाईलैंड की जो मेरे लिए अप्लाई करेगी, उससे बेटर तो यही है ना कि मैं थाईलैंड एंटर करूँ। तो उन्होंने मेरे को भाई फिर दो ऑप्शन दिए, एक तो पेज निकाल के दिया जिसमें एजेंसी का नंबर, ईमेल वगैरह था कि आप इससे कॉन्टैक्ट कर लो, ये आपको दिलवा देगा। तो मैंने वहीं बॉर्डर पे खड़े खड़े उनको फ़ोन किया, तो उन भाई साहब ने तो सीधा कह दिया जी आपको इक्कीस या बाईस तारीख से पहले ये परमिट नहीं मिल सकता क्योंकि सोंगक्रन की छुट्टियां चल रही है सोलह तारीख तक, सोलह के बाद हम इसको अप्लाई करेंगे तब जाके आपको मिलेगा, या फिर अगला दिन बारह तारीख है आप जब अप्लाई कर देना, क्योंकि तेरह से बारह या तेरह से ही छुट्टी आती, तो एक दिन वो था, तो एक दिन हम अप्लाई कर देंगे और उसके बाद छुट्टियां हो जाएगी चार पाँच दिन की, फिर आपका प्रोसेसिंग होएगी सोलह तारीख, सत्रह तारीख से, सॉरी सत्रह अप्रैल से, तब जाके आपको इक्कीस या बाईस तारीख को मिलेगा। भाई मैं तो मतलब होश उड़ गए, मैंने कहा दस ग्यारह दिन है भाई, मैं क्या करूंगा यहाँ थाईलैंड में बैठा बैठा दस ग्यारह दिन, चलो सिंगापुर वीज़ा अप्लाई कर लूंगा, सोंगक्रन फेस्टिवल मना लूंगा, लेकिन सोलह तारीख के बाद बाईस तारीख तक तो मेरा कोई काम ही नहीं है, फालतू के ना वीडियो बना पाऊंगा, सब कुछ शूट कर लिया मैंने तो करूंगा क्या, और गाड़ी का क्या होगा, गाड़ी कहाँ लेकर जाऊँ, ये तो ले जाने ही नहीं दे रहे। फिर कस्टम ऑफिसर्स अच्छे थे देखो, वो उन्होंने प्यार से बात करी, बट वो अपने रूल्स फॉलो कर रहे थे, तो मैं उनकी गलती नहीं बताऊंगा, ये रूल्स थे। बट एक्चुअल में लाओस से जब हम थाईलैंड एंटर करें तो वहाँ क्यों नहीं थे ये रूल्स, ये नहीं मुझे समझ आया। तो इसमें दो चांसेस हो सकते हैं, हम लाओस से एंटर कर रहे थे तो शायद लाओस की गाड़ियों के लिए ना इतनी दिक्कत है नहीं, वहाँ पे उनको नहीं चाहिए होता अगर आप थाईलैंड आ रहे हो लाओस की गाड़ी लेके, तो उनके कस्टमर कस्टम ऑफिसर्स को लगा होगा कि ठीक है लाओस साइड से आ रहे हैं जाने देते, उनको रूल का पता ही नहीं। लेकिन कंबोडिया साइड से जब आप एंटर कर रहे हो ना थाईलैंड, तब भाई ये रूल इतने बड़े बड़े अक्षरों में वहाँ पे प्रिंट होके लगा हुआ था कि आपको फॉरेन एंट्री परमिट चाहिए तभी आप जो है वो एंटर कर पाओगे अपनी गाड़ी को लेके। तो फिर उन्होंने हमें, मतलब ऑफिसर अच्छे थे, तो उन्होंने कहा कि आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप कंबोडिया चले जाओ अपनी गाड़ी लेके, हम कंबोडिया के ऑफिसर से बात कर लेते हैं, जो आपका वीज़ा लगा हुआ है उसी वीज़ा पे वो आपको एंट्री दे देंगे, आपको नया वीज़ा नहीं लेना पड़ेगा, या लेना भी पड़ेगा तो मतलब ईजिली मिल जाएगा, तीस डॉलर दो, दोनों के साठ डॉलर देने पड़ते हैं। तो वो तो इतनी बड़ी बात नहीं थी, बट मैं कंबोडिया जाना नहीं चाहता था भाई। मैं एजेंसी से कैसे कॉन्टैक्ट करता, कैसे उन्हें पेमेंट देता, वहाँ पे बैठ के कैसे अप्लाई होता, कैसे सब होता। तो मेरी प्रेफरेंस थी कि मैं थाईलैंड में ही रहूँ किसी तरह। फिर दूसरा ऑप्शन उन्होंने मुझे दिया कि आप हमारे जो कस्टम का वेयर हाउस है अपनी गाड़ी हमें कस्टडी में दे दो, ये डॉक्यूमेंट है, इस पर साइन कर दो कि हमारे पास आपकी गाड़ी रहेगी, आप सामान ले जा सकते हो गाड़ी में से बैग वैग सारा, लेकिन आप गाड़ी नहीं ले जा सकते, क्योंकि हमारी तो इमिग्रेशन क्लियर हो चुकी थी, हम तो थाईलैंड में ऑफिशियली एंटर कर सकते हैं, उसके लिए वो मना नहीं कर रहे थे, बट गाड़ी नहीं ले जा सकते जब तक वो परमिट नहीं बनेगा। तो उन्होंने कहा गाड़ी हम रखेंगे आपकी जब तक आप अपना ये डॉक्यूमेंट हमें ला के नहीं दे देते, जिस दिन आपका डॉक्यूमेंट आ जाएगा आप हमें डॉक्यूमेंट सबमिट करवाओ और हम आपकी गाड़ी छोड़ देंगे, आप फिर थाईलैंड में घूमो, कोई दिक्कत नहीं है हमें। भाई अब मेरे को फिर कुछ और समझ नहीं आया उस टाइम पे। मैं पहले सोचा मैंने कि इंडियन एम्बेसी में फ़ोन करूँ, एक बार बात करूँ बैंकॉक में, और मैंने कहा फ़ायदा क्या जब भाई रूल है ऑफिशियली लिखा हुआ है, तो फिर ना तो इनकी गलती है ना हमारी गलती है, क्योंकि कहीं पे भी ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ही नहीं थी। और जब हम लाओस से थाईलैंड एंटर करें तब भी हमें नहीं पता, बताई किसी ने ये चीज़ की डॉक्यूमेंट चाहिए होता है। अगर हमें ऐसा पता होता तो भाई हम कंबोडिया ना जाते ही नहीं, हम सीधा थाईलैंड से मलेशिया चले जाते, अपना सिंपल सुखी रहते और अपना शिपिंग विपिंग करके ऑस्ट्रेलिया पहुँच जाते। बट ये कंबोडिया जाना हमारे लिए बहुत भारी पड़ गया चीज़। फिर क्या था भाई, उन्होंने वो डॉक्यूमेंट दिया, मैंने साइन करा कि हाँ मैं इन्हें कस्टडी में दे रहा हूँ, कितने दिन की कस्टडी वो कहीं कुछ नहीं लिखा हुआ है, जब तक हमारा डॉक्यूमेंट नहीं मिलेगा वो गाड़ी अपने पास रखेंगे। तो इन शॉर्ट भाई जो थाईलैंड के कस्टम ऑफिसर्स थे उन्होंने हमारी गाड़ी जब्त कर ली। तो मैंने उसके बाद क्लिप बनाई थी, आप वो देख लो।
भाई ये है वेयर हाउस इनका कस्टम वालों का, यहाँ पे जब्त करके रख लिया गाड़ी अपनी थाईलैंड में ही चौदह दिन के लिए। लगेज निकाला जा रहा है भाई सारा का सारा, गाड़ी में से खाली करके देनी है पूरी।
तो भाई सारा सामान वगैरह निकाल के हमने रखा। फिर वो बेचारे दो कस्टम ऑफिसर्स थे, वो अपनी पिकअप ट्रक था उनके पास, तो वो आए, उन्होंने देखा कि इतनी रात हो रही है, अब इनको कहाँ टैक्सी मिलेगी, इतना सारा बैग लेके कैसे जाएंगे, क्योंकि छः सात बैग हो गए थे। तो उन्होंने हमें खुद से कहा कि आओ हम आपको हो-, होटल तक छोड़ देते हैं, आपके पास सामान ज़्यादा है। तो मैंने बताया ना भाई काफ़ी सुपर नाइस ऑफिसर्स थे, बट वो अपना रूल फॉलो कर रहे थे, जो रूल हमें बहुत दिक्कत दे रहा था। तो अब क्या कर सकते थे भाई। तो ठीक है, फिर वो सामान उनकी गाड़ी में लोड करा, वो हमें होटल तक लेकर आए, और वही होटल में जाना था जो हम सेम पिछली बार रुके थे ना। मैंने कहा अच्छा होटल था और छः सौ थाई बात में था, तो इसी में रह लेंगे अपना।
तो भाई खुद ही कस्टम वाले अपनी गाड़ी में हमें छोड़ गए हैं उसी होटल में जो हमने लास्ट टाइम लिया था ना। तो फॉर्चुनेटली रूम भी मिल गया भाई। आओ आओ, गर्मी और थकान इतनी हो रही है भाई, हालत ख़राब हुई पड़ी है। ये गाड़ी है भाई उनकी जिसमें हमें छोड़ने आए वो सिक्स हंड्रेड थाई बात में मिल गया भाई, सेम टू सेम वही, मतलब पंद्रह सौ रुपये इंडिया के, फिफ्टीन हंड्रेड पर नाइट। चौदह दिन के लिए लेना है, कितने दिन के लिए पता नहीं, अभी तो फिलहाल आज रात के लिए ले रहे हैं, कल एक्शन लेंगे जो लेना है भाई, फिलहाल तो चले अभी रूम में थोड़ा एसी की हवा खाए। सारा सामान लाने में बैंड बज गई, बट कम से कम भाई ऑफिसर अच्छे थे, प्यार से बात करी। दूसरी चीज़ छोड़ने आए प्रॉपर अपनी गाड़ी में, हाईलैक्स थी शायद से जहाँ तक मुझे लग रहा है, हाईलैक्स नहीं थी, थी कोई पिकअप ट्रक ही था, आई आई सुजू मिर्ची गुच्ची ऐसे जो भी थी, और छोड़ने आ गए होटल तक। मैंने उनको होटल की फ़ोटो दिखा दी थी कि हम यहाँ रुके थे लास्ट टाइम, तो वो आ गए यहाँ, वरना तो इस वक्त टुक टुक टैक्सी मिलना भी बहुत मुश्किल हो जाता। तो ओवरऑल अच्छा अच्छा एक्सपीरियंस हमारा नहीं रहा, बट ऑफिसर्स के साथ अच्छा एक्सपीरियंस था। कस्टम वाले भी, इमिग्रेशन वाले भी, कोई दिक्कत नहीं हुई इतनी।
तो चेक इन वैक इन भाई सब कुछ कर लिया होटल में। अब टास्क यही था कि जो एजेंसी का नंबर दिया था उन्होंने, उस पर हमें कॉन्टैक्ट करना है, और वो रात को तो ऑब्वियसली नहीं हो पाएगा, तो वो नेक्स्ट डे ही होगा। और अब एग्जैक्टली कब मिलेगा क्या मिलेगा वो कल के दिन ही हमें पता चलेगा, जो आपको मैं कल वाले व्लॉग में बताऊंगा भाई। बट 21 या 22 तारीख तक तो उन्होंने अपने मुंह से बोला है कि आपको रुकना ही पड़ेगा ये फेस्टिवल की वजह से, क्योंकि कोई सोल्यूशन ही नहीं है इस चीज़ का। तो भाई बुरा फंस चुके हैं हम यहाँ थाईलैंड में इस टाइम पे। गाड़ी भी हमारी जब तक कम से कम गाड़ी अपने पास होती ना तो घूम सकते थे, अब बिना गाड़ी के हमें यहाँ पे रहना पड़ेगा 10-11 दिन, वो बड़ी सरदर्दी वाली बात है। और गाड़ी भी ऐसे कस्टम वालों ने जब्त कर रखी है कि यार है तो वहाँ पे सेफ भाई, इतनी कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। पता नहीं भाई सही में बहुत दिमाग खराब हो रहा है, मतलब इतनी रिसर्च, एक डेढ़ साल की रिसर्च करने के बावजूद भी भाई ऐसी ऐसी चीज़ें आके पता चलती है ना देशों में जो दिमाग खराब कर देती है। मतलब यूरोप जैसे इतने बड़े देश है, यूके जैसे इतने बड़े देश है, वहाँ पे इतनी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप अपनी गाड़ी लाओ, मस्त चलाओ, बस इंश्योरेंस होना चाहिए आपके पास, कार्नेट होना चाहिए। लेकिन भाई इन देशों में इतनी दिक्कतें हैं, बताओ। चाइना ने इतनी रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है, थाईलैंड ने इतनी रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है, जबकि इंडिया इतनी बड़ी भाई कंट्री बन रही है, इतना नाम हो रहा है इंडिया का, इंडियन पासपोर्ट इतना स्ट्रॉन्ग हो रहा है, बट स्टिल इन देशों में अभी भी ना इंडियंस को बड़ी उस वाली नज़रिए से देखा जाता है कि ये तो जाएंगे तो वापस ही नहीं आएंगे या डोंकी रूट कर रहे होंगे। अब इसमें उनकी भी गलती नहीं है भाई, मैं तो मतलब जो हमारे इंडिया से ये डोंकी रूट करते हैं, जिनको पता है डोंकी रूट उनको बता रहा हूँ मैं। आप चले जाते हो टूरिस्ट वीज़ा पे, जिस देश ने वीज़ा फ्री कर रखा है या वीज़ा ऑन अराइवल कर रखा है, और फिर भाई निकलते ही नहीं है लोग वहाँ से। 30 दिन की वैलिडिटी होती है और लोग 3-3 महीने रुक जाते हैं। फिर वही अब इन कंट्रीज़ को तो देखो एक्शन लेना ही पड़ेगा ना, गलती तो सारी एज अ इंडियंस हमारी है जो हम इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। अगर हम इस तरह की हरकतें ना ही करें तो भाई हमारे पासपोर्ट की भी अच्छी खासी वैल्यू रहेगी हर देश में कि हाँ ये अच्छे टूरिस्ट होते हैं, अपना टूरिस्ट की तरह ही आते हैं और टूरिस्ट की तरह चले जाते हैं। लेकिन नाम खराब हुआ पड़ा है तो उनको भी दोष नहीं दे सकते। बट भाई इन कंट्रीज में बहुत झमेले हैं, सही में बहुत झमेले हैं एज एन इंडियन पासपोर्ट, और वो भी अपनी इंडियन गाड़ी से घूमने में दिमाग की दही हो जाती है। इतने डॉक्यूमेंटेशन, इतने प्रोसीजर फॉलो करो, ये लो वो लो, अब वो इतना बुरा फंस गए। बताओ अच्छा वाला मलेशिया जा रहे थे, मलेशिया से सिंगापुर, अब कितने हार्डली 20-25 दिन की ट्रिप बची थी जिसमें हम सीधा सिंगापुर से ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट कर देते और फिर अपना ऑस्ट्रेलिया में मस्त व्लॉग बनाते। बट अब ये 10 दिन का और गैप आ गया, तो इसलिए देखो मैं वीडियोस ना ऑल्टरनेट डेज पे डालता हूँ भाई कि कभी भी कुछ भी इमरजेंसी आ जाए। अब मैं 11 दिन क्या शूट करूंगा, कुछ है ही नहीं मेरे पास शूट करने के लिए। पूरा थाईलैंड में घूम चुका हूँ ऑलरेडी, बैंकॉक वगैरह, और बिना गाड़ी के तो वैसे ही कुछ नहीं जा सकता मैं। तो अब मेरे को पुराना ही जो वीडियोस बची हुई है उन्हीं को यूज़ करना पड़ेगा और वेट करना पड़ेगा। अगर मैं हर रोज व्लॉग अपलोड कर देता तो इस टाइम पे मेरे पास बैकअप व्लॉग होता ही नहीं, तो 10 दिन तक चैनल खाली रहता। और 10 दिन चैनल खाली का मतलब है यूट्यूब चैनल की बैंड बजा देता, कहता कि भैया तुमने वीडियोस नहीं डालनी, चलो भागो, हम भी आपकी ऑडियंस को गायब कर रहे हैं। तो इसलिए कंसिस्टेंसी चाहिए यूट्यूब पे, ज़रूरी नहीं है कि हर रोज़ आना चाहिए, रेगुलर आए कि एक दिन छोड़ के आ रहे तो एक दिन छोड़ के आए, दो दिन छोड़ के आ रहे तो हर बार दो दिन छोड़ के आए ही आए, लंबा गैप नहीं होना चाहिए। मैंने ये सात साल में यूट्यूब से सीखा है। तो काफ़ी लोग जो देखते हैं वो उल्टा सीधा बोलते तो है भाई कि आप डाल नहीं रहे रेगुलर ये वो, बट मुझे पता ना भाई वो लोग यूट्यूबर नहीं है, मैं सात साल से यूट्यूबर हूँ, मुझे पता है, नॉलेज है मुझे कि कैसे यूट्यूब काम करता है। तो बेटर है कि आप बैकअप बना के रखो, कभी बीमार पड़ जाओ, कभी ये इस तरह की सिचुएशन आ जाए तो व्लॉग्स चलते रहे चैनल पे, डिले ना हो। जैसे आप ये व्लॉग भी शायद से कब देख रहे होंगे, उन्नीस तारीख को देख रहे होंगे, उन्नीस या बीस तारीख को, जबकि भाई ये हमारे साथ किस्सा कब हुआ है पूरा का पूरा ग्यारह या बारह तारीख को। तो इसलिए ये व्लॉग्स पेंडिंग थे तो चैनल पर डल रहे हैं, वरना इतने दिन से चैनल गायब हो जाता। फिर लोग मेरे को मैसेज करते कहाँ गए अनमोल भाई, जिंदा हो ना, व्लॉग क्यों नहीं आ रहे। ठीक है वो अलग चीज़ है भाई, अभी इस चीज़ से निपटना है, फटाफट से डॉक्यूमेंट बने अपना वो एंट्री परमिट, और देखते हैं उसकी फ़ीस वीस क्या है, कल बताऊंगा आपको सब। पैसों का तो मोटा फटका लगने ही वाला है भाई, टाइम वेस्ट अलग होगा। बाकी ठीक है यार, ख़त्म करते हैं वीडियो को। किसी की गलती नहीं है, मैं ना कस्टम ऑफिसर्स को कुछ गलत बोल रहा हूँ, ना किसी देश के रूल्स को या गवर्नमेंट को गलत बोल रहा हूँ। मैं तो खुद उल्टा गलती मान रहा हूँ कि इंडियन पासपोर्ट की इन देशों में इसलिए वैल्यू नहीं है क्योंकि इंडियंस ही जो है वो गलत चीज़ें करते हैं। जैसे अभी कंबोडिया में कुछ लोग मेरे को कमेंट्स करके बता रहे थे कि केस आया था कि काफ़ी इंडियंस पकड़े गए थे जो स्कैम करते थे कंबोडिया में, तो उनको डिपोर्ट किया गया था, इसलिए कंबोडिया में चेकिंग ज़्यादा है इंडियंस को लेके। तो देखो वो तो हमारी गलती नहीं है ना, मतलब हमारी गलती है ना, उनकी गलती नहीं है। अगर हम एज ए इंडियंस जाके किसी देश में गलत चीज़ें कर रहे हैं तो ऑब्वियसली वो भाई दूसरे इंडियंस पे भी शक करेंगे ही करेंगे। बाकी ठीक है यार, खत्म करते हैं वीडियो को, मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Till then good bye and as always, तीखे रास्तों में नहीं पड़ना फीका। बाय।